हेलो फ्रेंड्स, आज हम Geological Time Scale के बारे में पढ़ेंगे। Geological time scale a calendar of our earth, इसको हम दो भागों में डिवाइड करके पढ़ेंगे। अ, सबसे पहले Geological Time Scale है क्या? Geological time scale is the, uh, GTS is also called as GTS, is a system of chronological dating that relates the geological strata or stratigraphy to time. पृथ्वी के अंदर जो भूगर्भ की परपटी है उसको हम समय के साथ में यदि बांट दें, उसको क्रोनोलॉजिकल उसको क्लासिफाई कर दें, तो इस प्रकार से उसको Geological Time Scale कहेंगे। It is used by the geologist and paleontologist and earth scientist to describe the timing and relationship of event that have occurred during Earth's history. धरती के इतिहास में जो घटनाएं घटित हुई हैं उनके, उनको एक कैलेंडर के रूप में बना करके paleontologist और जियोलॉजिस्टों के द्वारा उसका क्लासिफिकेशन करके एक कैलेंडर तैयार किया गया है, जिसे Geological Time Scale कहते हैं। Geologists have divided Earth history into the series of time interval which are in form of major catastrophic event. These time intervals are chronologically very vast, each of which including millions of years. Instead, the time interval are variable in length. ये जो टाइम स्केल है, ये बीच-बीच में जो धरती के ऊपर उथल-पुथल हुई और बहुत बड़ी-बड़ी जो घटनाएं हुई, उन्हें catastrophic events कहते हैं। उन इवेंट्स को आधार मान करके उससे पहले और उससे बाद के समय को इस प्रकार से इन इवेंटों को, अ, इसमें एक कैलेंडर को, टाइम स्केल को बांटा गया है। बाउंड्री बिटवीन द, जैसे कि for example boundary between the Permian and Triassic is marked by the global extinction in which a large percentage of earth plant and animal species were exterminated. जैसे कि, अ, ये Permian और Triassic युग को बीच में एक इस धरती पर एक ऐसी घटना के द्वारा बांटा गया है जिस पे धरती के ऊपर से सभी पेड़ पौधे और जीव जंतु नष्ट हो गए थे। Another example is boundary between the Precambrian and Paleozoic era is marked by the first appearance of animals with a hard part. जैसे कि इस धरती पर, पर Precambrian और Paleozoic era को भी बीच में इस प्रकार से मार्क किया गया है एक बाउंड्री लाइन के द्वारा, जिसमें इस, जिसमें एक ऐसी घटना हुई इस धरती पर जिसमें हार्ड पार्ट वाले एनिमल्स अपीयर हो गए, उसके माध्यम से इसको दो भागों में बांट दिए गए। Earth history is divided into eons, eras, periods, epochs in this calendar. इस कैलेंडर में धरती के इतिहास को eons में सबसे बड़ा काल और eras में युग और पीरियड्स में काल और एपोक्स छोटी छोटी अवधि, समय अवधि में बांटा गया है।
जैसे कि इस, इसमें चित्र में हम देख रहे हैं कि ये सबसे ऊपर इसका एपोक है, सबसे नीचे सबसे बड़ी इकाई है इयोन। इयोन जिसमें 400 मिलियन ईयर्स पहले ये इयोन्स या इतने ड्यूरेशन का ये लगभग इयोन होता है। और उसके बाद में ये 500, ये तो 4000 मिलियन ईयर्स एगो है, ये 500 मिलियन ईयर्स का एक एरा लगभग होता है। और पीरियड्स जो हैं वो 100 मिलियन ईयर्स में बांटे गए हैं और फिर 1 मिलियन ईयर में एक एपोक बांटा गया है। इस प्रकार से Geological Time Scale को इनमें विभिन्न भागों में बांटा गया है, जिससे Earth history का डिवीजन हुआ। सबसे पहले eons. Eons are the largest interval of geological time scale and hundreds of millions of years of duration. बहुत, बहुत लंबा समय होता है, ये सबसे ज़्यादा लंबा समय होता है in which time scale above, uh, we can see the Phanerozoic era is the most recent eon and began more than 500 million years ago. 500 million साल पहले शुरू हुआ ये जो Phanerozoic era है वह उस, वह इतने लंबे समय पहले हुआ। तो ये एक एरा है, एक इयोन है, एक इयोन में बांटा गया है इसको। उसके बाद में उससे छोटी यूनिट आती है eras, युग। Eons are divided into smaller time interval known as eras, जिनको युगों में बांटा गया है। In the time scale above you can, we can see that the Phanerozoic is divided into three eras. जैसे कि Phanerozoic जो इयोन है उसको Cenozoic, Mesozoic और Paleozoic era में बांटा गया है। Very significant event in earth history are used to determine the boundaries of the eras. Eras युगों की बाउंड्रीज को समझाने के लिए, निर्धारित करने के लिए इस धरती के ऊपर होने वाली महत्वपूर्ण घटनाओं को रखा गया है, जो दो भागों में बांटती है उसको, घटना से पहले का समय और घटना के बाद का समय। जैसे कि इस चित्र में दिखाया गया है, इयोन्स, इयोन्स जो होते हैं वो, अ, बड़े टाइम इंटरवल के, अ, पार्ट हैं और ये eras उनसे छोटे टाइम इंटरवल के पार्ट हैं। प्रत्येक इयोन्स eras में बटा हुआ है, प्रत्येक eras जो है फिर पीरियड्स में बटा हुआ है, यानी पीरियड्स छोटी इकाई हैं और फिर प्रत्येक पीरियड फिर एपोक्स में बांट दिया गया है बाद में। तो इस प्रकार ये टाइम स्केल है। पीरियड्स ये उससे, अ, छोटी इकाई है, एरा से छोटी इकाई पीरियड्स होते हैं। Eras are subdivided into periods. The events that bound the periods are widespread in their extent but are not as significant as those which are bound the eras.
एरा जो हैं वो पीरियड्स में डिवाइड किए गए हैं और ऐसी इवेंट, ऐसी छोटी मोटी इवेंट के आधार पर पीरियड्स में बांट दिया गया है उस एरा को, उस युग को। ये द जैसे कि Paleozoic era is sub divided into Permian, Pennsylvanian, Mississippian, Devonian, Silurian, Ordovician और कैम्ब्रियन। इसके आधार पर छोटी छोटी घटनाओं के आधार पर इनको बांटा गया है पीरियड्स के अंदर। फिर पीरियड्स को एपोक्स के अंदर बांटा गया है, यानी epochs are the finer sub divisions of periods which are frequently sub divided into epochs. Subdivision of periods are in epochs can be done only for the most recent portion of the geological time scale. लेकिन जो एपोक्स हैं उनको मोस्ट जो सबसे नज़दीक वाला जो टाइम पीरियड है उसी को बांटा गया है एपोक्स में, क्योंकि पहले वाला जो टाइम पीरियड है उसके, उसके ज़माने के तो जीवाश्म ही नहीं मिलते हैं इस धरती पर। This is because the older rocks have very deeply, intensely and deformed, severely modified by the long-term earth processes. जब लंबे समय के अंतराल में धरती पर होने वाली उथल-पुथल के कारण वो सभी जीवाश्म नष्ट हो गए हैं, इसलिए पहले वाले जो एराज हैं और इओन्स हैं उनको हम एपोक्स में या पीरियड्स में नहीं बांट सकते। As a result the history contained within the these rocks can not be clearly interpreted. इसलिए पूरी धरती को, पूरी धरती के पूरे इतिहास को हम एक साफ-साफ तरीके से उसकी व्याख्या नहीं कर सकते क्योंकि जीवाश्मों का अभाव है। इस प्रकार से अब ये कि दूसरा एक चित्र ये है जिसमें चित्रों सहित एनिमल्स को दिखाया गया है कि कौन से युग के अंदर कौन से एनिमल्स पैदा हुए। जैसे Precambrian में एक शेल्ड जो एनिमल थे वो पैदा हुए, फिर उसके बाद ऑर्डोविशियन कैम्ब्रियन युग आया जिसके अंदर इस फर्स्ट फिशेस, फर्स्ट कॉर्डेट्स पैदा हुए, फिर ऑर्डोविशियन युग आया, फिर सिल्यूरियन, डेवोनियन, फिर, फिर कार्बोनिफेरस, फिर Permian, Triassic, Jurassic, Cretaceous, Tertiary, Quaternary. इस प्रकार से ये पीछे से आगे की तरफ चलता है, यानी पीछे सबसे पहले जो घटना घटित हुई है उसको पहले, उसके बाद की जो घटना है उसको बाद में, यानी पीछे से आगे की तरफ ये चलता है, माइनस से प्लस की तरफ। Our geological time scale was constructed to visually show the duration of each time unit. प्रत्येक समय के एक इकाई को बनाने के लिए, समझाने के लिए हमारा एक जो geological time scale है वो बनाया गया। This was done by the making a linear timeline on the left side to the right, uh, thick, uh, time column. Thicker units such as the Proterozoic were longer in duration than the thinner units such as the Cenozoic. तो सबसे पहली जो थिकर यूनिट है वो सबसे बाईं तरफ और फिर उसके बाद में उसके दाईं तरफ उससे छोटी यूनिट, उसके दाईं तरफ उससे छोटी यूनिट और फिर उससे सबसे लास्ट में उस सबसे छोटी यूनिट आएगी। इस प्रकार से इसको एक कैलेंडर को बनाया गया है। Solar system was originated at 5000 million years ago. ऐसा माना जाता है कि धरती पर सौरमंडल का विकास 5000 मिलियन सा, मिलियन साल पहले हुआ होगा। Earth is formed 4600 million years ago. और इस पर धरती का जो निर्माण है वह 4600 मिलियन ईयर्स एगो हुआ होगा।
इस धरती पर 4600 मिलियन ईयर्स एगो से लेकर के 3100 मिलियन ईयर्स एगो तक तो कोई, कोई, अ, जीवाश्म था, कोई जीव ही नहीं था इस धरती पर। सबसे पहले जो प्रोकैरियोटिक युग, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है वो 3100 मिलियन ईयर्स एगो पैदा हुए। Eukaryotic organisms formed in 1600 million years, और जो यूकैरियोटिक एनिमल हैं वो 1600 मिलियन ईयर्स एगो इस धरती पर बने। जैसे कि इसमें टाइम स्केल के अंदर ये बताया गया है इसमें कि, अ, ये इसमें Cenozoic, Mesozoic और Palaeozoic geological time scale में ये हम बांट सकते हैं इसको। और इसमें नियोसीन, प्लियोसीन सबसे पहले आ गया है इसमें एरास, एरा के बाद में इसमें पीरियड्स, फिर एपोक्स और फिर एज, और फिर उसके बाद में उसमें टाइम इसमें दिखाया गया है। Geological time scale को हम छह एराज में बांट सकते हैं, Azoic era, Archaeozoic era, Proterozoic era, Paleozoic era, Mesozoic era और Cenozoic एरा। तो सबसे पहले लेते हैं Azoic era. A means absent, ये ग्रीक भाषा से लिया गया है। A means absent, zoic means life. ऐसा एरा, ऐसा युग जिस पर जीवन अनुपस्थित होता, ऐसा युग जिसमें जीवन था ही नहीं। इस धरती पर 5000 साल से ले 5000 मिलियन ईयर्स एगो से लेकर के 3100 मिलियन ईयर्स तक इस धरती पर ऐसा युग था जब कोई भी जीव जंतु का नामो निशान नहीं था। Characterized by the complete absence of organism. ये युग जीवों के अनुपस्थिति के कारण ही जाना जाता है। Solar system formed with the earth that of earth was formed in 4600 million years ago. धरती का निर्माण इस धरती पर 4600 मिलियन ईयर्स पहले हुआ था। धरती कूल्ड हुई, अंडरवेंट मैनी चेंजेस और उसमें बहुत सारे परिवर्तन हुए, which created conditions favourable to organism, जिसमें इन परिवर्तनों ने जीव जंतुओं को रहने के योग्य बनाया। ऐसे rock igneous type and devoid of fossils, अग्निय आग्नेय चट्टानें हैं जिसके अंदर किसी प्रकार के फॉसिल नहीं पाए जाते हैं। आर्कियोजोइक एरा, ग्रीक भाषा के आर्कियोज, आर्कियोज का मतलब होता है एंशियंट और जोइक का मतलब होता है life. This era was started somewhat, uh, 3100 to 1600 million years ago. The first living form were made, uh, their experience, appearance. सबसे पहली जो, uh, जीवित, uh, सजीव हैं उन्होंने अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। Characterized by the catastrophic and volcanic events. इस पर ज्वालामुखी और बहुत सारी उथल-पुथल के कारण इसको जाना जाता है। बहुत सा, बहुत बड़ी उथल-पुथल इस युग में हुई थी इस धरती पर। Most of the fossils were destroyed by volcanoes, और ज्वालामुखियों के द्वारा ज़्यादातर जो जीवाश्म हैं वो नष्ट हो चुके हैं। So direct fossil events are lacking, इसलिए उनका कोई जीवाश्म का प्रमाण नहीं है इस युग का। Graphite carbon showed the presence of organism. Graphite carbon के अंदर छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म की उपस्थिति मिलती है। Virus, PPLO, mycoplasma, bacteria like organism have been described in this era. इस युग के अंदर ये वायरस जैसे, बैक्टीरिया जैसे एनिमल्स को डिस्क्राइब किया गया। ये ऑर्गेनिज्म सबसे पहले इस एरा में बने थे।
तीसरा है प्रोटेरोजोइक एरा। ग्रीक भाषा प्रोटेरो का मतलब होता है कि फर्स्ट, जोइक का मतलब होता है लाइफ, यानी इस धरती पर पहला जीवन किस प्रकार से इस युग के अंदर बना होगा। Started somewhat 1600 to 900 million years ago. सबसे पहले ये 1600 से लेकर के 900 मिलियन ईयर्स पहले ये, अ, युग बना होगा। और characterised by large amount of sediment and glaciations. इसके, इसका प्रमुख लक्षण ये है कि इसमें अवसादी चट्टानें और ग्लेशिएशन, ग्लेशियर्स का विकास हो गया था, ग्लेशियर्स बनने लग गए थे। Not only life originated but also reached great complexity. न केवल जीवन की उत्पत्ति हुई बल्कि वह अपनी पूर्ण, पूर्ण जटिलता में भी प्रवेश कर चुकी थी, यानी जटिल जीवन भी प्रारंभ हो गया था। जैसे कि शेल्ड प्रोटोजोन बनने लगे थे, सिलेंट्रेट कोरल्स बनने लगे थे, एनालिड वर्म्स बनने लगे थे और मोलस्क इसमें एग्जिस्ट करते थे। Algal filament, fungi, sponge, spicules, radiolarian, jellyfish, brachiopod and worms are represented fossils. इनके इस जमाने में इनके जीवाश्म इसमें, हम्म, पाए जाते हैं। Regions of scanty fossil is the record when the soft-bodied animals or whatever the fossils formed are the destroyed by the temperature and pressure by the earth. पृथ्वी के अंदर उच्च ताप और दाब के कारण ये जीवाश्म नष्ट हो चुके हैं आज की तारीख में। This era is ended by the culinary revolution. इस युग का अंत कैलिनरी क्रांति के कारण, कैलिनरी रिवॉल्यूशन में, अ, के बाद में हो गया था। Sometimes Archaeozoic and Proterozoic both combinedly called as Cryptozoic. कभी कभार आर्कियोजोइक और प्रोटेरोजोइक को सामूहिक रूप से क्रिप्टोजोइक भी कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर जीवन छुपा हुआ था। तो आज के लिए इतना ही, अ, उसके बाद में कंटिन्यू करेंगे पार्ट सेकंड के अंदर। आज के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.